25 जन्वरी को दो बड़ी फिल्मों की भिडंत हो रही है शारुक की रैस और रितिक रोशन की काबिल में मुकाबला है जहां सलमान रैस के पक्ष में आये हैं तो दूसरी ओर आमिर खान ने काबिल का साथ दिया है पिछले दिनों आमिर खान ने काबिल के ट्रेलर की खुब तारीफ की उन्होंने कहा कि रितिक रोशन की फिल्म का ट्रेलर फिल्म के पती दिल्चस्पी जगाता है और वे राकेश रोशन द्वारा निर्मित फिल्मों को बेहत पसंद करते हैं तारिफ के अलावा आमिर ने अपनी आगामी फिल्म दंगल के साथ काबिल के दूसरे ट्रेलर को जोड़ने की अनुमती भी दे दी है। इससे काबिल को फायदा मिलेगा। आमिर द्वारा काबिल का पक्ष लिये जाने पर कुछ लोगों का कहना है कि वे शाहरुक से दुश्मनी निकाल रहे हैं। शाहरुक को उन्होंने कभी भी पसंद नहीं किया। जब शाहरुक और सल्मान में पंगा हुआ तो उन्होंने सल्मान से दोस्ती बढ़ा ली थी। अब वे काबिल की तारिफ कर अपने प्रशन सकों को इशारा कर रहे हैं कि वे रईस की बजाए काबिल देखें।